Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से NEET 24 result Scam के बारे में डिसीजन आ चुका है और डिसीजन यह है कि जिन 1563 स्टूडेंट को ग्रेस मार्क्स दिया गया था उनका स्कोर कार्ड कैंसिल कर दिया जाएगा, यानी कि जो अभी स्कोर कार्ड उनका जारी हुआ है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। उनका जो एक्चुअली स्कोर कार्ड है वो पब्लिश किया जाएगा और उन स्टूडेंट्स की री exam होगी, यानी कि जो पंद्रह कैंडिडेट हैं उनकी री exam होगी। और जो री exam की date है वो 23 जून 24 रखी गई है और result 30 जून 24 को आ जाएगा। अगर इन पंद्रह स्टूडेंट में जो कैंडिडेट्स री exam नहीं देना चाहता, अपना स्कोर पहले वाला ही रखना चाहता है, तो वो रख सकता है, वो एक ऑप्शन दे सकता है। ये ऑप्शन के लिए उसको time दिया जाएगा। तो अभी जो फैसला है वो इसकी इसमें आ चुका है। री exam का इसमें कोई आ, कहा नहीं गया है इसके बारे में, क्योंकि जो री exam की पिटीशन है उसकी हियरिंग 8 जुलाई को होगी। वो तो कल की जो पिटीशन थी उसमें था, इसमें जो री exam का था उसमें री exam का कोई कंसर्न सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई पास नहीं किया गया है कि ऑर्डर की री exam होगा। बीच में सुप्रीम कोर्ट ने जो इसमें हियरिंग के दौरान ये भी कहा है कि हम Counselling पर स्टे नहीं लगा सकते, counselling as it is continue रहेगी इसमें। तो ये 30 जून तक जब इनका result आ जाएगा तो उसके बाद में Counselling स्टार्ट हो जाएगी। तो ये आप सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है वो पॉइंट वाइज पॉइंट देख सकते हैं। इसमें 10, 11, 12 जून को सुप्रीम कोर्ट ने एक सॉरी एनटीए ने एक कमेटी बैठाई, उस कमेटी का ये डिसीजन है कि जो ग्रेस मार्क्स दिए गए थे स्टूडेंट को वो ग्रेस मार्क्स एक्चुअल में सही तरीके से नहीं दिए गए थे, ये कमेटी का डिसीजन था। और री exam उन्हीं पंद्रह कैंडिडेट की कंडक्ट करवाई जाएगी, सभी कैंडिडेट की कंडक्ट नहीं होगी। तो जब पंद्रह कैंडिडेट की री exam कंडक्ट होगी तो सभी कैंडिडेट्स की री exam का तो कोई मतलब नहीं बनता है। ये आ, मतलब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसा डिसीजन आ चुका है। जब इन पंद्रह कैंडिडेट की exam होगी तो सभी कैंडिडेट्स की exam नहीं होगी, तो री exam का तो यहाँ सवाल ही नहीं बनता है। इन पंद्रह कैंडिडेट्स की ही यहाँ पर exam होगी इसमें। तो ये सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है, जो सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई है, वो आप यहाँ पॉइंट टू पॉइंट देख सकते हैं कि क्या एडवोकेट्स ने कहा है और क्या सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। लेकिन मैंने आपको जो लास्ट था, इसका जो लास्ट सारांश था वो मैंने आपको ये बता दिया है कि ये exam पंद्रह स्टूडेंट्स की होगी और वो पंद्रह स्टूडेंट की exam 23 जून को होगी, 30 जून को Result आ जाएगा। अगर इन पंद्रह कैंडिडेट में जो exam नहीं देना चाहता उसके लिए ऑप्शन है कि वो पुराना अपना स्कोर कार्ड रख सकता है, ये ऑप्शन इसमें रखा गया है। इससे बिल्कुल साफ जाहिर हो गया है कि NEET 24 का री exam नहीं होगा, ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आ चुका है। ये आप इसमें जब हम ये देख रहे हैं कि पंद्रह कैंडिडेट्स की exam हो रही है तो सभी कैंडिडेट का री exam नहीं होगा। तो ये जानकारी थी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बारे में जो मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया है सारा। बाकी आप इसमें पॉइंट टू पॉइंट देख सकते हैं कि क्या आज हियरिंग के दौरान क्या कहा गया है इसमें। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।